ओम नमः शिवाय। प्रभु जी, आज की यात्रा है अपर्णा शक्तिपीठ या जिन्हें भवानीपुर शक्तिपीठ भी कही जाती है, बांग्लादेश में स्थित है। आइए यात्रा शुरू करने से पहले एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है Shiva Yatra Darshan में। Shiva Yatra Darshan रखे आपको प्रसन्न। अपर्णा शक्तिपीठ बांग्लादेश के बोगरा जिले में करतोया नदी के तट पर भवानीपुर गांव में स्थित है। इस मंदिर की गणना इक्यावन शक्तिपीठों में की जाती है। यहाँ माता सती के दाईं पैर का पायल गिरा था। माता सती को अपर्णा तथा भैरव जी को बावण कहा जाता है। राजा राम किशन ने सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में यहाँ ग्यारह मंदिर का निर्माण करवाया था। बाद में उन्होंने इन मंदिरों का जीर्णोद्धार भी करवाया। यह मंदिर पांच एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है। आप यहां दर्शन के लिए अक्टूबर से मार्च का समय उपयुक्त होता है, आ सकते हैं। यूं तो आप साल भर आ सकते हैं, परंतु अक्टूबर से मार्च का समय उपयुक्त होता है। नवरात्रि यहां मनाई जाती है, परंतु नवरात्रि में कलश पूजन होता है, मूर्तियां यहां नहीं बिठाई जाती है। आरती सुबह, दोपहर एवं शाम तीन समय होता है। यहां स्नान के लिए पास में एक तालाब बना हुआ है, आप वहां स्नान कर सकते हैं। स्नान उपरांत आप माता का दर्शन कीजिए। पुजारी रविंद्रनाथ के अनुसार प्रतिदिन तीन सौ से ज्यादा श्रद्धालु यहां दर्शन करने को आते हैं। नवरात्रि में यह श्रद्धालु की संख्या हजारों में हो जाती है। प्रभु जी, यहां आने वाले श्रद्धालुओं में भारत, श्रीलंका तथा नेपाल से आए हुए श्रद्धालु भी होते हैं। यहां कैसे जाएं? आप तीनों ही मार्ग से यहां पहुंच सकते हैं। यदि आप प्लेन से आते हैं तो ढाका इंटरनेशनल एयरपोर्ट आइए। यहां से भवानीपुर की दूरी एक सौ साठ किलोमीटर है, जिसे बस व टैक्सी के द्वारा तय कर सकते हैं। आप यहां रेल से भी आ सकते हैं। कोलकाता से खुलना के मध्य चलने वाली इंटरनेशनल बंधन एक्सप्रेस, जो पूर्णतः वातानुकूलित है, हफ्ता में एक बार चलती है। किराया लगभग इक्कीस सौ रुपए है तथा समय साढ़े पांच घंटा लेती है। आप इस ट्रेन को पकड़ के खुलना आ सकते हैं एवं खुलना से भवानीपुर की दूरी दो सौ सत्तर किलोमीटर है, जिसे आप बस एवं टैक्सी के द्वारा तय कर सकते हैं। प्रभु जी, आप अपर्णा शक्तिपीठ बस के द्वारा भी आ सकते हैं। आप कोलकाता से ढाका के लिए बस लीजिए, यह प्रतिदिन चलता है और इसके किराया लगभग दो हजार रुपए है तथा यह 10 से 11 घंटे का समय लेती है। प्रभु जी, ढाका से भवानीपुर की दूरी 160 किलोमीटर, जिसे आप बस टैक्सी के द्वारा पूरा कर लीजिए। अब कहां ठहरें? आप खुलना में होटल ले लीजिए, 1000 से 3000 के मध्य होटल आसानी से मिल जाता है। आप ढाका में होटल ले सकते हैं, आप बोगरा डिस्ट्रिक्ट में होटल ले सकते हैं, आप कहीं भी होटल ले सकते हैं या 1 से 3000 के मध्य में होटल आपको मिल जाता है। प्रभु जी, खाना 100 से 150 रुपए में खा सकते हैं। भाषा यहाँ बांग्ला, इंग्लिश तथा हिंदी बोली जाती है, अतः किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होने वाली। यहां जाने के लिए आपको पासपोर्ट एवं वीजा की आवश्यकता होती है। बात करेंसी की करें तो भारतीय एक रुपए के बराबर बांग्लादेश की एक टका बत्तीस पैसा होता है। प्रभु जी, यह करेंसी का वैल्यू अप एंड डाउन होता है। जब आप कभी यात्रा प्लान करें आप इसको अवश्य चेक कर लीजिएगा। आसपास के दर्शनीय स्थल क्या हैं? बोगरा में लोकल साइट सीइंग भी कर सकते हैं। उसके उपरांत आप जयंती शक्तिपीठ, सुगंधा शक्तिपीठ, चट्टल भवानी शक्तिपीठ, जसोरेश्वरी शक्तिपीठ, इन सभी शक्तिपीठों का भी दर्शन कर सकते हैं। इन सब का वीडियो आपको लिंक में मिल जाएगा। यदि आपने अभी भी नहीं देखा है तो आप प्लीज एक बार देख लीजिए, आपको दर्शन में बहुत आसानी होगी। प्रभु जी, अब इस यात्रा में कितना समय लगेगा? प्रभु जी, यदि आप बस व ट्रेन के द्वारा जाते हैं तो इस यात्रा में 3 से 4 दिन का समय लगेगा तथा एक सामान्य श्रद्धालु को लगभग 15,000 रुपए का खर्चा आता है। प्रभु जी, यदि आपको यह जानकारी अच्छा लगा हो तो कृपया कमेंट्स कीजिएगा तथा Shiva Yatra Darshan को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। प्रभु जी, Shiva Yatra Darshan रखे आपको प्रसन्न। ओम नमः शिवाय।